सभी साथियों, माताओं, बहनों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल ATS Educational Planet में। हमारी आज की वीडियो का विषय है दशमलव संख्याओं की घटा, subtraction ऑफ decimal numbers. यहाँ पर तीन तरह के प्रश्न दिए गए हैं। पिछले वीडियो में एडिशन ऑफ decimal numbers में चार तरह के स्टेप बताए थे। उन चार तरह के स्टेप subtraction में भी फॉलो हम करेंगे। प्रश्न नंबर एक में दो संख्याएं हैं। स्टेप वन के अनुसार हम दो दशमलव रखेंगे। प्रश्न नंबर दो में भी दो संख्याएं हैं तो हम दो दशमलव पहले ही लगा लेंगे, नीचे लाइन। अब देखते हैं दशमलव के दाईं ओर कितने अंक हैं, तीन। इन तीन अंकों को हम फाइव की तरफ से लिखेंगे, फाइव सिक्स सेवन, दाईं तरफ फाइव सिक्स सेवन और बाईं तरफ एक डिजिट तो आठ यहाँ पे लिखेंगे। दूसरी संख्या है तीन दशमलव एक दो चार। पहली संख्या में से दूसरी संख्या को घटाना है, माइनस करना है। दशमलव के दाईं ओर तीन अंक, एक दो चार, बाईं ओर एक अंक तीन, निशान माइनस का। इसी तरह से दशमलव के दाईं ओर यहाँ पे एक अंक है तो लिखेंगे पांच, बाईं तरफ एक अंक सिक्स। दूसरी संख्या में दो दशमलव एक पाँच छः, दशमलव के दाईं तरफ तीन अंक है, एक पाँच छः, एक अंक बाईं ओर। सबसे पहले हम इस सवाल को हल करेंगे। Seven minus four three, six minus two four, five minus one four, eight minus three five. Minus यानी subtraction को भी हम उसी तरीके से हल करेंगे जिस तरह से हम बगैर दशमलव की संख्याओं को घटा करते हैं सामान्य तरीके से। इसमें अब अगला क्वेश्चन आता है, अगला स्टेप कि दशमलव कहाँ पे आएगा। दशमलव आएगा बिल्कुल दशमलव के नीचे ही। अब हमने इन प्रश्न नंबर दो को लिख लिया। पहली संख्या में दो अंक हैं, एक बाईं ओर एक दाईं ओर, लेकिन दूसरी संख्या में दशमलव के बाद तीन अंक हैं, तो हमें इन अंकों को पूरा करना होगा स्टेप टू के अनुसार। तो एक जीरो हम यहाँ रखेंगे, एक जीरो यहाँ पे। अब ऊपर नीचे दोनों संख्याओं में अंक समान है, अब हम इनको घटा कर सकते हैं। तीसरा स्टेप, दशमलव के नीचे दशमलव पहले ही लिख सकते हैं, जमा में भी और घटा में भी। फोर्थ स्टेप, हम इन संख्याओं को उन्हीं संख्याओं की तरह जो सामान्य संख्याएं होती हैं घटा कर लेंगे। यहाँ पे देखते हैं शून्य यानी जीरो छः से छोटा है तो हमें carry की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम carry यहाँ से लेंगे फाइव में से, यहाँ बचेगा फोर, यहाँ पे नाइन रह जाता है और यहाँ हो जाएगा टेन। तो ten minus six four, nine minus five four, four minus one three, six minus two four. ये आ जाता है दूसरे सवाल का आंसर। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन में दो दशमलव पाँच माइनस जीरो दशमलव सात पाँच जीरो जमा दो दशमलव पाँच माइनस जीरो दशमलव आठ दो पाँच। हम इस प्रश्न में देखते हैं कि कुछ संख्याएं ऐसी हैं जिनके साथ प्लस का निशान है और कुछ संख्याएं ऐसी हैं जिनके साथ माइनस का निशान है। इस तरह के प्रश्न को हम कैसे हल करेंगे? नियम के अनुसार उन संख्याओं को हम ऐड करेंगे जिनका एक जैसा निशान है। वो संख्या जिसके आगे कोई निशान नहीं होता, जमा ना घटा, तो उसको हम जमा का निशान मानते हैं। तो सबसे पहली जो संख्या है दो दशमलव पाँच, फिर एक संख्या और है जमा की दो दशमलव पाँच ही, हम इसको और इसको अलग से ऐड कर लेंगे। इसका निशान भी जमा का और इसका निशान भी जमा का, तो इसको यहाँ पे ऐड करेंगे। अब दो संख्याएं और बच जाती हैं, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे भी माइनस, तो इन संख्याओं को हम अलग से जमा करेंगे। जीरो दशमलव सेवन फाइव जीरो ये लिख लिया हमने। अब फोर्थ नंबर की संख्या लिखेंगे जीरो माइनस का निशान दशमलव एट टू फाइव, इनको हम ऐड कर देंगे। फाइव और फाइव टेन, carry दो और दो चार और एक पाँच, ये आ जाता है पाँच दशमलव जीरो या कुल पाँच। निशान आएगा यहाँ पे जमा का, क्योंकि जो दो संख्याएं हम जमा कर रहे हैं, जमा करने के बाद जो योगफल आता है निशान उसका वही होगा जो दोनों संख्याओं का निशान है। यहाँ भी जमा, यहाँ भी जमा, तो योगफल में भी हम जमा रखेंगे। इसी तरह से इन दोनों संख्याओं का निशान माइनस है तो निशान तो रहेगा माइनस का, और हम इन दोनों संख्याओं को जमा करेंगे।
जीरो और पाँच पाँच, पाँच और दो सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह का पाँच हासिल, यहाँ पे एक, तो एक यहाँ पे ऐड होके हो जाता है माइनस एक दशमलव पाँच सात पाँच। अब हमारे पास ये आ जाता है ये पाँच, पाँच माइनस एक दशमलव पाँच सात पाँच। इस पाँच में से अब हमें माइनस करना है एक दशमलव पाँच सात पाँच को, तो हम अलग से इसको ऐसे लिखेंगे, दो संख्याएं हैं तो दो दशमलव और फाइव सेवन फाइव और वन होगा बाईं तरफ, नीचे लाइन। ऊपर की संख्या में दशमलव के बाद यहाँ नीचे की संख्या में तीन अंकों के समान हम लगाएंगे जीरो, ताकि हम आसानी से इसको माइनस कर सकें। नीचे माइनस का निशान। अब जीरो छोटा है पाँच से, तो यहाँ से हम एक कैरी करेंगे, यहाँ रहेगा फोर और यहाँ हो जाता है ten nine nine. Ten minus five five, nine minus seven two, nine minus five four, दशमलव के नीचे दशमलव और फोर में से वन माइनस करेंगे तो ये आ जाता है थ्री। अब लास्ट में जो ये संख्या आती है उसका निशान क्या होगा, क्योंकि जो बड़ी संख्या है उसका निशान प्लस का है। यहाँ देखिए, यहाँ पे प्लस का निशान था तो यहाँ पे प्लस का निशान है। जो बड़ी संख्या होगी आंसर में जो निकल के आएगा उसका निशान भी वही होगा जो बड़ी संख्या का है। यहाँ प्लस है तो ये भी प्लस का रहेगा। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस जरूर करें ताकि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद साथियों।